Hi guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आप सबके साथ कुछ ऐसे amazing tips शेयर कर रही हूँ जो काफ़ी यूजफुल है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए हम आज का वीडियो शुरू करते हैं। मेरा पहला tips यहाँ पर कपड़े को लेकर है। तो कई बार देखिए हम लोग के साथ ऐसा होता है कि जब जब चाय पीने लगते हैं तो क्या होता है, चाय जो कपड़े पे गिर जाता है। तो यहाँ पर मैं देखिए एक वाइट कलर का रुमाल ली हूँ और इस पर थोड़ा सा हम चाय इस तरह से डाल देते हैं। इस तरह से कपड़े पे अगर गिर जाता है, लेकिन चाय का जो दाग होता है बहुत ज़िद्दी होता है और ये निकलता ही नहीं है। आप इसको कितना भी डिटर्जेंट डाल लीजिए, कितना भी इसमें साबुन लगा लीजिए, ये इसका दाग है जो निकलता नहीं है। तो इसको आप निकालने के लिए क्या कीजिए, यहाँ पर आप कोई कंपनी का शैम्पू ले लीजिए, आपके पास जो है आप वो ले लीजिए। और इस तरह से शैम्पू को हमें क्या करना है, इस तरह से लगा देना। उसके बाद आप हाथ से या तो ब्रश से आप इसको क्या कीजिए, इस तरह से रगड़िए। आप देखिएगा कि थोड़ी देरी में ये दाग है जो निकलना देखिए स्टार्ट हो गया है। तो, तो इस तरह से आप एक से दो मिनट तक इस तरह से रगड़िएगा तो देखिएगा चाय का जो दाग है वो धीरे धीरे इस तरह से निकल जाएगा। तो चलिए आप लोग को हम पहले इसको अच्छी तरह से क्लीन करके दिखा देते हैं कि इसका दाग निकला है अच्छे से कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए हम पानी लिए हैं, यहाँ पर इसको इस तरह से क्लीन करके आप लोग को दिखा रहे हैं। आपको अगर कोई भी कपड़े पे चाय गिर जाए तो आप इस तरह से बहुत आसानी से इसका दाग को निकाल सकते हैं, या तो भी कितना भी पुराना क्यों ना दाग हो चाय का, तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छे से इसका दाग है जो बिल्कुल निकल गया है, आप लोग को दिख रहा है। तो आप इस तरह से बहुत आसानी से इस तरह से दाग को निकाल सकते हैं। तो मेरा अगला tips भी है कपड़े को लेकर है। तो देखिए बच्चे जब भी स्कूल जाते हैं तो बच्चे क्या करते हैं, अपना यूनिफॉर्म में इस तरह से पेन से लिख लेते हैं, जहाँ तहाँ इस तरह से पेन से लिख लेते हैं। तो इससे क्या होता है, देखने में बिल्कुल ख़राब लगता है। खास करके जब वाइट वाले कपड़े होते हैं इस तरह से चलाते हैं तो ये बिल्कुल साफ दिखता है, तो ये देखने में बिल्कुल ख़राब होता है। जब आप इसको साफ़ करते होंगे तो देखते होंगे जो पेन से लिखा हुआ रहता है वो क्लीन नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, लेना है थोड़ा सा लाइजोल और इस तरह से जहाँ पर बच्चे लिखे वहाँ पर इस तरह से आप क्या कीजिए, डाल दीजिए। डालने के बाद आप चाहे तो इसको हाथ से भी रगड़ सकते हैं, या तो यहाँ पर हमने देखिए पुराना टूथब्रश लिए हैं, या तो आप कपड़े साफ़ करने वाला भी ब्रश ले सकती हैं और इस तरह से आप रगड़ते जाइए। आप देखिए थोड़ी देर में ये निकलना स्टार्ट हो जाएगा। और बच्चे अगर ज़्यादा लिख देते हैं पूरे कपड़े पे तो उसको आप क्या कीजिए, आप कोई बर्तन में पानी ले लीजिए और उसमें आप डिटर्जेंट डाल दीजिएगा और हमें थोड़ा सा इसमें लाइजोल डाल दीजिएगा और उसको 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आप क्लीन करिएगा तब भी वो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये क्लीन हो गया, जितना भी इसमें हमने लिखे थे वो बिल्कुल अच्छे से मिट गया। तो आप इस तरह से बहुत आसानी से इसे को भी क्लीन कर सकते हैं। मेरा अगला tips है यहाँ पर सॉक्स को लेकर है। तो यहाँ पर देखिए हम एक पुराना सॉक्स ले लिए हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, हम इसमें डालेंगे डिटर्जेंट पाउडर। तो इस तरह से देखिए हम भरकर एक चम्मच डाल रहे हैं और फिर इसी तरह से हम दूसरे चम्मच भी इसमें डालेंगे, तो आप अपने अनुसार ले लीजिएगा। तो देखिए दो चम्मच हम इसमें डिटर्जेंट डाल दिए। अब हम इसमें डालेंगे खाने वाला नमक, तो एक चम्मच डाल दिए और फिर इसी तरह से दूसरा चम्मच भी हम डाल दिए। तो हमने देखिए लगभग बराबर इसमें डाल दिए हैं, दोनों मिला लेना है। और इस तरह से क्या करना है, गांठ लगाकर एक पोटली बनाना है। तो इस तरह से देखिए हम पोटली बना लिए। अब हम इसे क्या करेंगे, जब भी हम कपड़े वगैरह साफ़ करते हैं वॉशिंग मशीन में, तो देखिए जो खास करके फुल्ली ऑटोमेटिक वाले मशीन होते हैं उसमें क्या होते हैं, डिटर्जेंट ज़्यादा लगता है। तो कई लोग बोल रहे थे कि डिटर्जेंट इसमें ज़्यादा लगता है, तो आप क्या कीजिए, इस तरह से पोटली बनाकर इसमें डाल सकते हैं। इससे दो फ़ायदे हैं, एक तो क्या है डिटर्जेंट कम लगेंगे, और दूसरी बात क्या है, हम जब भी कपड़े साफ़ करते हैं तो देखिए कई तरह के कपड़े डालते हैं, लेकिन कोई कोई कपड़े का देखिए कलर है जो निकलता है। तो आप इस तरह से नमक और डिटर्जेंट मिलाकर डालिएगा तो क्या होगा, कपड़े का जो कलर वगैरह निकलता है वो भी नहीं निकलेगा। और इस तरह से आप ऐसे भी पोटली बनाकर डाल सकते हैं, या तो आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, जहाँ पर यहाँ पर देखिए डिटर्जेंट डालने का दिया रहता है, तो आप यहाँ पे क्या कीजिए, सेम उसी तरह से दो चम्मच हम यहाँ पर डिटर्जेंट डाले हैं और फिर इसमें हम नमक डाल देते हैं। इस तरह से डालने के बाद हमें क्या करना है, इसको अच्छी तरह से मिला देना है और उसको इस तरह से फिर हम लगा देंगे। और इसके बाद हम छोड़ देंगे, ये कपड़े अच्छे से क्लीन हो जाएगा और ये जो भी कलर वगैरह कपड़े का निकलता है वो भी नहीं निकलेगा। आप एक बात का ध्यान दीजिएगा, जब आप पोटली बनाकर दे रहे हैं तो आप ऊपर से डिटर्जेंट नहीं डालिएगा, या तो ऊपर से डालते हैं तो आप पोटली बनाकर नहीं डालिएगा, दोनों में से कोई एक ही जगह डालिएगा। मेरा अगला tips है हाथ को लेकर या तो पैर को लेकर है। तो देखिए जहाँ पर आपको दर्द रहता है या तो सूजन है या तो कई बार क्या होता है चोट लग जाता है, अंदरूनी दर्द रहता है, तो क्या होता है अच्छे से ठीक नहीं हो पाता, वो बराबर दर्द करते रहता है। तो इस तरह से हम कोई भी अगर दवा वगैरह लगाते हैं तो क्या होता है अच्छे से काम नहीं करता है। तो जहाँ पर दर्द है वहाँ पर आप क्या कीजिए, पहले इस तरह से दवा को लगा लीजिए। तो यहाँ पर देखिए मेरा हाथ में दर्द है तो हम यहाँ इस तरह से यहाँ पर लगा लेते हैं। इस तरह से लगाने के बाद हमें ऐसे नहीं छोड़ना। इस तरह से जब हम छोड़ते हैं तो क्या होता है, कई बार क्या होता है कपड़े वगैरह में लग जाते हैं दवा वगैरह, तो ये क्या होता है अच्छे से काम नहीं करता है, तो इसके वजह से जल्दी ठीक नहीं हो पाता। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, एक लेना है पुराना सॉक्स। तो देखिए पुराना सॉक्स ले रहे हैं तो आप इसको अच्छी तरह से धो लीजिएगा, और नया सॉक्स ले रहे हैं तो कोई बात नहीं, और इस तरह से पहन लीजिए। इस तरह से पहनने से क्या है, जो भी दर्द वगैरह हो तो वो देखिए बहुत जल्दी ठीक हो जाता है, और सूजन भी है तो अच्छे से कम जाता है। और कई बार क्या होता है डॉक्टर वगैरह पट्टी लिख देते हैं तो हम पट्टी का यूज नहीं कर पाते हैं, तो आप इस तरह से क्या कीजिए सॉक्स को पहन लीजिएगा तो ये क्या होगा पट्टी के रूप में अच्छे से काम करेगा। आप चाहें तो क्या कीजिए यहाँ पर से सॉक्स को आधा इस तरह से काट लीजिए। इस तरह से काटने से क्या होगा, ये हाफ बन जाएगा इस तरह से। तो देखिए मैं पहले से ही इस तरह से काट कर रखी हूँ और मैं बराबर इसे यूज करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करेंगे, हाथ में इस तरह से पहन लेना है। जहाँ पर भी दर्द है आप इस तरह से आप पहन लीजिएगा, पैर में या तो हाथ में। इस तरह से पहनने से क्या होंगे, हमारे दवा है जो बिल्कुल कहीं लगेगा भी नहीं। और हम खाना वगैरह भी कई बार बनाते हैं तो हमें डर लगा हुआ रहता है कि किसी तरह से खाने में नहीं चला जाए। तो इस तरह से जब आप लगाइएगा तो ये बिल्कुल सेफ़ रहेगा। और इस तरह से जब लगाइएगा तो ये पट्टी के रूप में बहुत अच्छे से काम करता है। इससे लगाने से बहुत जल्दी दर्द वगैरह सूजन है जो जल्दी कम हो जाता है। तो आप इस तरह से ज़रूर लगाइएगा। मेरा अगला tips है चावल को लेकर। तो देखिए कई बार क्या होता है, हम चावल दस किलो बीस किलो लाते हैं या तो कई बार क्या होता है हम बोरी ही ले आते हैं, लेकिन क्या होता है कुछ दिन के बाद इसमें कीड़ा लग जाता है। जब कीड़ा लग जाता है तो हम इसे धूप में भी नहीं दे सकते हैं, क्योंकि धूप में देने से क्या होता है चावल ख़राब हो जाता है और कीड़े ज़्यादा हो जाते हैं तो हम इसे चुन भी नहीं सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप लीजिए कोई साबुन, आपके पास जो भी साबुन है आप वो साबुन ले लीजिए। आप इसको क्या कीजिए, अच्छी तरह से हम इसको पहले पैक को खोल देते हैं और हमें साबुन को निकालना नहीं, सिर्फ साबुन को खोलना है। और इस तरह से हमें क्या करना है, फिर इसको अंदर कर देंगे और पैकिंग को थोड़ा सा हल्का सा इस तरह से दबा देना है। आप क्या कीजिए, इस तरह से करने के बाद आप चावल में डाल दीजिए। आप जिसमें भी चावल रखते हैं उसमें आप क्या कीजिए, इस तरह से रख दीजिए। अगर पच्चीस तीस के जी तो आप एक साबुन डालिएगा छोटा वाला। अगर आपके पास दस के जी या तो पंद्रह के जी तो आप क्या कीजिएगा, साबुन को यहाँ से आधा से कट कर लीजिएगा और आप आधा ही डालिएगा। इस तरह से डालने से क्या होंगे, एक तो कीड़े हैं जो बिल्कुल नहीं लगेंगे। कई लोग बोलेंगे कि इसका जो स्मेल वगैरह वो चावल में आ जाएँगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं, इसका स्मेल बिल्कुल चावल में नहीं आता। हम इसको पहले भी यूज किए हैं। आप इस तरह से रखिएगा। और ऐसे भी हम जब भी खाना बनाते हैं तो चावल को तीन चार पानी से तो हम इसको साफ़ करते ही हैं। तो अगर थोड़ा बहुत रहेगा भी तो हम इस तरह से जब इसको डालेंगे उसके बाद हम जब खाना बनाएंगे इसको तो हम धोएंगे चावल को तो अच्छे से ही इसका जो भी स्मेल है वो निकल जाएगा। तो मैं वीडियो का यहीं एंड कर रही हूँ। तो मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हम कल एक नए वीडियो के साथ।